गुड मॉर्निंग एवरीवन। आशा करता हूँ आप लोग घर पे होंगे, स्वस्थ होंगे और कोविड प्रोटोकॉल्स को फॉलो कर रहे होंगे। लास्ट लेक्चर तक हमने इस चैप्टर के बारे में जो भी पढ़ा है उसको एक बार वापस से रिकॉल कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमने क्या पढ़ा था? टाइप ऑफ क्रॉप्स हमने पढ़ा था, टाइप्स ऑफ क्रॉप्स। तो उसमें हमने ये देखा था कि कुछ ऐसे क्रॉप्स होते हैं जो बारिश के मौसम में ज़्यादा होते हैं, कुछ ऐसे क्रॉप्स होते हैं जो दूसरे सीज़न में ठंड के मौसम में ज़्यादा होते हैं। ठीक है, तो रबी क्रॉप, खरीफ क्रॉप और तीसरा हमने एक पढ़ा था जायद क्रॉप। जायद क्रॉप क्या होता है? रबी और खरीफ के बीच का जो ड्यूरेशन होता है उस ड्यूरेशन में जो फसल होते हैं वो जनरली सब्जियां ही होती हैं, छोटे मोटे फसल होते हैं जिनका जो लाइफ स्पैन होता है बहुत ही थोड़ा होता है। उसके बाद हमने एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस टॉपिक स्टार्ट किया था और इस टॉपिक में हमने पहला सब टॉपिक कवर किया था, वो था preparation of soil. Preparation of soil में बेसिकली हम मोटा मोटी यही पढ़ते हैं कि प्रिपरेशन ऑफ सॉइल के बाद जो अगला स्टेप होता है सोइंग ऑफ सीड्स, उस स्टेप के लिए वो मिट्टी को तैयार कर दे। मतलब सीड्स जो हैं जिनको उगाया जाना है, सीड्स को ज़मीन में डालने से पहले, खेत में डालने से पहले उस खेत को ये जो सीड्स होते हैं उनके साथ में कंपेटेबिलिटी आसान हो जाए, उस तरह का कुछ उसमें हम चेंजेस कर देते हैं। जैसे टाइलिंग बोल सकते हैं हम, या लूजनिंग ऑफ सॉइल बोल सकते हैं, और उसके बाद लेवलिंग हम बोल सकते हैं। लेवलिंग के अलावा उसमें खाद वगैरह भी डालने का जो प्रोसेस होता है सीड्स वगैरह डालने से पहले, ये पूरा का पूरा प्रोसेस किस में आता है? प्रिपरेशन ऑफ सॉइल में आता है। ठीक है, उसके बाद हमने उसी में ही प्रिपरेशन ऑफ सॉइल में ही हमने एक दूसरा टॉपिक देखा हुआ था कि ये जो प्रोसेस होते हैं जिससे हम प्रिपेयर करते हैं सॉइल को, उसके लिए कौन से इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ करते हैं। तो हमने ये देखा था कि मोटा मोटी हम जनरली प्लाऊ यूज़ करते हैं, हो यूज़ करते हैं और कल्टीवेटर यूज़ करते हैं। बहुत पहले के टाइम में या अभी कुछ सालों पहले तक प्लाऊ खूब यूज़ होता था, हो वगैरह हम जनरली नहीं देखते हमारे साइड में, लेकिन कल्टीवेटर्स का इस समय बहुत ज़्यादा ट्रेंड चला हुआ है। तो ज़्यादातर लोग टाइम बचाने के लिए और पैसे बचाने के लिए कल्टीवेटर ही यूज़ करते हैं। क्लियर है? तो यहाँ तक तो सारा कुछ हमने कवर कर लिया था और I hope ये चीज़ें आपको अभी भी याद होंगी और आगे भी याद रहे तो इन चीज़ों को आपको बार बार रिकॉल करना है। अगला टॉपिक पढ़ते हैं, सोइंग ऑफ सीड। तो सोइंग ऑफ सीड Is an important part of crop production. ठीक है, सोइंग जो है Crop production का एक समझ लो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट्स में से है। वैसे बाकी सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होते हैं, सारे स्टेप्स इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन अगर आप सीड्स डालोगे ही नहीं तो पौधे तैयार कहाँ से होंगे। ठीक है, तो that's why it is an important part of crop production. Before sowing, good quality, clean and healthy seeds of a good variety are selected. क्या होता है कि दुनिया में कई तरह की वैरायटीज आती हैं किसी भी एक तरह की फसल की। ठीक है, फॉर एग्जांपल ये ले लो कि आपके यहाँ पे गन्नों की बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं। जो गन्ने आते हैं कई वैरायटीज़ के होते हैं, उसमें भी आप लोग हर साल जो है चूज़ करना होता है आपके पापा को या जो भी खेती करता है उनको चूज़ करना होता है कि क्या इससे भी कुछ अच्छा वैरायटी आया, कुछ ऐसा वैरायटी जो जिसका वज़न बहुत ज़्यादा हो, जो बहुत ज़्यादा रस देता हो, जो बहुत ज़्यादा मीठा हो। तो ये हर साल जो है, और हर साल हम ये ढूंढते हैं या किसान ये चीज़ें ढूंढते हैं, सेलेक्ट, सिलेक्शन प्रोसेस हर साल चलता है। और वो सिलेक्शन, सिलेक्शन प्रोसेस चल क्यों रहा है? क्योंकि गन्नों पे किसी एक जगह पे कोई एक इंस्टीट्यूशन है, वहाँ पे हर साल लगातार एक्सपेरिमेंट चल रहे हैं कि क्या हम इससे भी ज़्यादा अच्छा गन्ना प्रोड्यूस कर सकते हैं जो कि बहुत ढेर सारा पैदावार देता हो। थोड़ा सा ही गन्ना हम लगाएं और वो ढेर सारा पैदावार देता हो। तो उस तरह का क्रॉप जो है प्रोड्यूस हो सके उसके लिए लगातार रिसर्च चल रहा है। और चूँकि वैरायटीज़ मार्केट में मौजूद हैं तभी हम वैरायटीज़ के बारे में बात करते हैं। अगर कोई एक ही आदमी गन्ना बेच रहा होता और सिर्फ और सिर्फ एक ही टाइप का गन्ना बेच रहा होता तो फिर Crop production में उतना ज़्यादा इम्प्रूवमेंट नहीं हो पाता, इतना टेक्नोलॉजिकली एडवांसमेंट नहीं हो पाते। लेकिन लगातार आपको भी पता है कि लगातार हर साल कुछ ना कुछ नया आता रहता है और कुछ हम लोग आ, लगाते भी हैं, हर साल जो नई नई चीज़ें आती हैं उसको हम ट्राई भी करते हैं। तो इन द सेम मैनर बाकी सारे क्रॉप्स के साथ भी होता है कि जब भी हम क्रॉप जो है सो करने वाले हैं, सोइंग ऑफ सीड करने वाले हैं, तो सो करने से पहले हमें ये चेक करना होता है कि क्या वो क्रॉप अच्छी क्वालिटी का है, क्या वो क्रॉप हेल्दी है, क्या वो सीड्स इन जनरल हेल्दी हैं या नहीं है। तो ये दो तीन एस्पेक्ट्स देखे जाते हैं, उसके बाद ही डिसाइड किया जाता है कि क्या मैं ये क्रॉप जो है लगाने वाला हूँ या नहीं लगाने वाला हूँ। तो आगे क्या कह रहा है, farmers prefer to use seeds which give which give high yield. High yield मतलब जिसका प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा हो, मतलब मैं कम से कम पैसा लगाऊं और ज़्यादा से ज़्यादा क्रॉप्स हो सके, इस तरह का कुछ जो सीड अवेलेबल होते हैं मार्केट में उन्हीं को फार्मर्स प्रेफर करना पसंद करते हैं।
ठीक है। उसके बाद से एक टॉपिक आता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक, वो है selection of seed. Selection of seed क्या होता है? इसमें बेसिकली वही सेम आइडिया है जो ऊपर लिखा हुआ है कि जो सीड्स होते हैं वो उनमें से जो हेल्दी सीड्स हैं उनको कैसे सेलेक्ट किया जाए। हमें पता है बहुत सारे तरह के मेथड्स हो सकते हैं, उसमें हो सकता है सारे के सारे मेथड्स बहुत ज़्यादा चलेबल ना हो, बहुत ज़्यादा एफिशिएंट ना हो, लेकिन कोई ना कोई एक मेथड हम ज़रूर यूज़ करें ताकि हम पता कर सकें कि ये जो सीड्स हैं वो हेल्दी हैं या नहीं है। अब इसका बिल्कुल बेसिक सा एग्जांपल ले सकते हो। एक कोई भी एक बर्तन ले लो, उस बर्तन में ढेर सारे राजमा के सीड्स डाल दो, राजमा डाल दो, ठीक है। अब राजमा डाल दोगे, अगर सारे के सारे राजमा के सीड्स डूब जाते हैं, that means कि सारे के सारे राजमा के सीड्स अच्छे थे। कोई एक राजमा का सीड अगर मान लो ऊपर तैरता रह गया, ठीक है, तो समझ लो वो राजमा अच्छा नहीं था। क्यों नहीं अच्छा था? अगर हम बात करें सीड्स की, तो सीड्स में कॉटिलेडन्स होते हैं। अगर सीड को बीच में से खोल दिया जाए तो ये दो पार्ट्स निकलते हैं, ठीक है, दो पार्ट्स निकलते हैं, यहाँ कहीं से वो पौधा निकलना होता है, ये कॉटिलेडन्स होते हैं, ठीक है, कॉटिलेडन्स, ठीक है। तो ये तो कॉटिलेडन्स होते हैं, इन्हीं कॉटिलेडन्स से ही इस सीड को फूड मिलने वाला है। कब तक इसको फूड चाहिए? जब तक इसमें से रूट्स ना निकल जाएं। जब तक रूट्स ना निकल जाएं तब तक ये कॉटिलेडन्स का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि कॉटिलेडन्स में ही स्टोर्ड फूड होता है, ठीक है। अब कॉटिलेडन के अंदर ही स्टोर्ड फूड सफिशिएंट अमाउंट में नहीं होगा तो ये पौधा कैसे ग्रो कर पाएगा, इसमें से रूट्स कैसे निकल पाएंगे। That is why a healthy seed is very important, ठीक है। क्यों इम्पोर्टेंट होता है? अगर आप राजमा नहीं समझते हो तो आप चना समझ सकते हो, ठीक है। चने, चने का जो दो पार्ट हो, चने को आप खोलना चाहो, अगर चना थोड़ा सा भीगा हुआ हो तो अगर आप चने को खोलना चाहो तो बीच में से आराम से खुल जाए, दोनों पार्ट्स अलग-अलग हो जाते हैं, ठीक है। तो वो जो दोनों पार्ट्स के बीच वाला पार्ट है, ठीक है, जो दोनों को चिपकाए हुए था, उसी बीच वाले पार्ट में ही सारा का सारा भोजन है। वो बीच वाला पार्ट ही कम हो, कमज़ोर हो, उसमें वो पूरा खोखला हो, तो वो कैसे फूड प्रोवाइड कर पाएगा ताकि उसमें से उस वो जो पौधा जब तैयार होगा उसमें से रूट्स निकल पाए, ठीक है। तो रूट्स निकल पाए उस स्टेज तक जाने के लिए कॉटिलेडन्स के पास में स्टोर्ड फूड होना ज़रूरी है, या फिर सीड्स का हेल्दी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो I hope ये प्रोसेस समझ में आया होगा, सिलेक्शन ऑफ सीड प्रोसेस समझ में आया होगा, ठीक है। फिर उसके बाद आता है कि सोइंग ऑफ सीड जो होता है वो करते कैसे। हमने ये तो देखा था कि प्रिपरेशन ऑफ सॉइल जो था वो हमने तीन इंस्ट्रूमेंट्स का यूज़ करके हमने प्रिपेयर किया था सॉइल को। अब सोइंग जो है होता है, क्या इसका भी यूज़ हम कुछ खास इक्विपमेंट से करते हैं? तो आंसर है yes. The tool use traditionally for sowing seeds is shaped like a funnel. अगर आप देखोगे इस पिक्चर में या बुक में भी देख सकते हो कि ये जो हल है, ठीक है, यहाँ पे, यहाँ पे एक प्लाऊ है, ठीक है, ये प्लाऊ हो गया। और प्लाऊ के बगल में एक फनल जैसा कोई शेप दिख रहा है, ये रहा फनल जैसा शेप दिख रहा है ये, ठीक है। इसको रुक जाओ एक मिनट, कलर चेंज कर देता हूँ मैं। ये आपको फनल दिख रहा होगा, ठीक है, फनल जैसे दिख रहा है, ऐसा करके कुछ है, ऐसा कुछ स्ट्रक्चर और लंबा सा पाइप जैसा कुछ स्ट्रक्चर। आपके यहाँ पे ऑब्वियसली नहीं होता होगा ये चीज़, लेकिन एक ये ट्रेडिशनल वे है, हो सकता हो आपके यहाँ पे ना होता हो, कहीं और होता हो, लेकिन ये होता है, ये वाला प्रोसेस। क्लियर है? The seeds are filled into the funnel, pass down through two और three pipes having sharp ends. अब क्या कह रहा है, ये जो पाइप्स होते हैं उनके शार्प एंड्स होते हैं। शार्प एंड्स मतलब हो सकता है वो नुकीले टाइप के होते हैं। आप ऐसे समझ सकते हो कि कैसे नुकीले होते होंगे। जो पाइप का एंड होता होगा वो कुछ, मान लो ये पाइप है और पाइप का ये रहा एंड, ठीक है, तो एंड में ये थोड़ा सा नुकीला होगा। नुकीला कैसे, ये शायद आपको क्लियरली दिख भी नहीं रहा होगा, नुकीला क्लियरली नहीं लग रहा होगा, लेकिन आप ऐसे समझ सकते हो कि ये वाला जो पाइप है वो यहाँ पे इस पॉइंट पे निकला हुआ है, बिल्कुल, अ, इसका एज निकला हुआ है और यहाँ वाले पॉइंट का एज नहीं निकला है। तो ये वाला एज जाके ज़मीन में जाके आराम से, बड़े आराम से चुभ जाता है। अगर आपको इसको समझना है तो आप सभी लोगों ने फ्रूटी ज़रूर पिया होगा। तो फ्रूटी के साथ में जो पाइप आता है वो पाइप एक तरफ से ऐसे पूरा होता है, ओपनिंग होती है, लेकिन दूसरी तरफ से एक एंगल में ओपनिंग होती है इस तरीके से। वो एंगल में ओपनिंग क्यों होती है? ताकि ये जो एंगल है ये आराम से उस फ्रूटी के डब्बे में जिस जो जगह दिया हुआ उस जगह पे छेद कर सके, ठीक है। ये वाले एंड से छेद नहीं हो सकता था, लेकिन ये वाला एंड चूँकि नुकीला था इससे आराम से छेद हो सकता था। I hope ये चीज़ आपको समझ में आया होगा।
तो सिलेक्शन ऑफ सीड के बाद में ट्रेडिशनल टूल में हमने फनल के शेप का हम एक टूल देखे थे। उस टूल से पाइप लगा हुआ होता है जो कि हो सकता हो एक पाइप बहुत ज़्यादा छोटा हो तो उसमें दो तीन पाइप हम ऐड कर दें ताकि वो लंबा सा पाइप हो, ताकि किसान को झुकना ना पड़े। खड़े खड़े ही वो उस फनल में सीड्स डालें और वो ज़मीन में आराम से चला जाए। ठीक है, तो these ends pierce into the soil and place seeds there. ठीक है, तो देखो एक तो एक तो हम लोगों ने ये देखा हुआ है कि जनरली किसान जो होते हैं वो छींट देते हैं, खेत में गए और सीड्स को ऐसे ही छींट दिया, मतलब हाथ से ही ऐसे थ्रो कर दिया आसपास में। ठीक है, ऐसे फैला दिया कि सारे सीड्स एक दूसरे से बहुत ज़्यादा नज़दीक ना हो। इस बात का ध्यान, इस बात को ध्यान में रख के किसान ऐसे टॉस कर देते हैं। ठीक है, लेकिन वो क्या होता है कि उसमें हो सकता है कि कोई कुछ ऐसे जगह हो जहाँ पे सारे सारे सीड्स बहुत ही ज़्यादा एक दूसरे के करीब आ जाएं। तो उसको अवॉइड करने के लिए ये वाला मेथड यूज़ कर किया जाता है, जहाँ पे एक टूल होता है जो कि फ़नल के शेप का होता है और उसका दूसरा एंड जो पाइप शेप का होता है वो थोड़ा सा निकला निकला हुआ था, वो उसमें एक एज होती है, वो एज जो है ज़मीन में धंस जाता है और सीड को वहाँ पे प्लेस कर देता है। अब सीड को ज़मीन के अंदर प्लेस करना क्यों ज़रूरी होता है? ताकि अगर मान लो आंधी आए, हवा तेज़ चले तो वो उड़े नहीं, पहली बात तो ये। दूसरा, कोई भी जानवर आके उसको खा ना जाए। ठीक है, खास करके जो बर्ड्स होती हैं वो बर्ड्स बड़ी आसानी से उसको चुग लेती हैं दानों को। तो उस चीज़ को भी अवॉइड करने के लिए क्या किया जाता है कि ज़मीन में हल्का सा नीचे, बहुत ज़्यादा नीचे नहीं, हल्का सा नीचे उसको लगाया जाता है। ठीक है, तो आज यहीं पे एंड करते हैं, बाकी हम नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे। Thankyou.